Hello my dear students, welcome back in anjeev singh academy. तो चलिए हम बात करेंगे चैप्टर 1 Numbers Crack it। तो Crack it को सॉल्व कर लेते हैं। जैसा कि आप लोगों का डिमांड आया था कि सर Crack it को सॉल्व करा दीजिए, Crack it सॉल्व नहीं किया आपने। तो चलिए अब Crack it को देखते हैं। और Crack it में सबसे पहला क्वेश्चन हम लेते हैं। जो सबसे पहला क्वेश्चन है कहता है if a water colour box cost rupees 85 and the packet of sketch pen cost is rupees 24, so what is the total cost of 120 water colour boxes and 300 packets of sketch pen. So देखिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करना बिल्कुल ही आसान है। इस क्वेश्चन में करना क्या है, आपको एक बॉक्स वाटर कलर का कॉस्ट दिया हुआ है और आपको टोटल 120 वाटर कलर्स चाहिए। तो आप क्या करोगे, आपको करना क्या है कि सबसे पहले इसको सॉल्व करते समय देखो आपको क्या लिखना है। You just write down in this way. Uh, एक मिनट, पहले मैं स्क्रीन को क्लियर कर लूं। Okay, so now look at this. आप इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करोगे, तो यहां पे लिखोगे cost of, cost of okay one water colour box, one water colour box क्या दिया हुआ है, इज रुपीज एटी फाइव, पचासी रुपया दिया हुआ है, ठीक है। तो कॉस्ट ऑफ 120 वाटर कलर कितना होगा, कॉस्ट ऑफ 120 वाटर कलर कितना होगा, वाटर कलर बॉक्स कितना होगा, तो ये होगा रुपीज 85 मल्टीप्लाई 120। अब इसको आप मल्टीप्लाई करो, तो मैं जल्दी से मल्टीप्लाई कर देता हूं। यहां पे मैं क्या करता हूं, 85 को 12 से मल्टीप्लाई करता हूं, ठीक है। तो 12 का टेबल तो आपको याद होगा, तो 12 पंचे क्या होता है, 60 होता है, और कैरी क्या रह जाएगा, 6 हो जाएगा। और 12 अठी कितना होता है, 12 एट जा 96, 12 फाइव जा 60, तो 60 का हमने 0 लिखा, कैरी 6 लिखा, और 12 एट जा कितना होता है, 96, 12 एट जा 96, और 96 में 6 को ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा, 102, तो 102 आ गया। और क्योंकि यहाँ पे एक जीरो रह गया था, उस जीरो को मैं यहाँ पे डाल दूंगा, तो कॉस्ट ऑफ 85 कलर बॉक्स का जो कॉस्ट आएगा वो हमारा हो जाएगा 10,200 रुपीज। अब देखिए अगला है स्केच पेन कॉस्ट कितना है, एक स्केच पेन पैकेट मतलब वन पैकेट ऑफ स्केच पेन का कॉस्ट कितना है, 24, तो 300 पैकेट्स आपने लिया। तो बिल्कुल इसी तरीके से आपको ये भी सॉल्व करना है। तो आप यहां पे लिखोगे cost of one packet sketch pen, one packet sketch pen, ठीक है। तो स्केच पेन का कॉस्ट अगर देखा जाए तो स्केच पेन का कॉस्ट क्या होगा, यहाँ पे स्केच पेन का जो कॉस्ट हो गया वो हो गया हमारा 24 रुपीज। कितना हो जाएगा? वो हो जाएगा हमारा 24 रुपीज, ठीक है, दैट इज 24 रुपीज। तो वो 24 रुपीज है। ओके, अब आपको क्या करना है, कॉस्ट ऑफ 300 पैकेट्स निकालना है, 300 पैकेट्स निकालना है। तो कॉस्ट ऑफ 300 पैकेट्स स्केच पेन का जो कॉस्ट होगा वो 24 मल्टीप्लाई 300 होगा। तो 24 थ्री जा अगर देखिएगा तो चार तीन बारह और तीन दूनी छह एक सात बहत्तर होता है, तो ये बहत्तर हजार सौ हो जाएगा। तो अब आपको क्या करना है, टोटल कॉस्ट निकालना है। तो टोटल कॉस्ट क्या हो जाएगा, टोटल कॉस्ट हो जाएगा रुपीज 10,200 प्लस रुपीज 7,200, और इसको अगर आप ऐड करोगे, इसको अगर आप ऐड करोगे तो ये आपका हो जाएगा रुपीज 17,400। तो ये आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 1 का। तो क्वेश्चन नंबर 1 का आंसर क्या निकला, 17,400। वीडियो को बैक करके आप इसको देख लीजिएगा, मैं स्क्रीन क्लियर कर रहा हूं। तो इसका आंसर आया रुपीज 17,400, ठीक है, ओके। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कहता है कि फ्रूट बास्केट इच वेट, मतलब एक बास्केट का वेट है चार के जी पांच सौ ग्राम, ठीक है, एक वान में लोड किया जा रहा है। How many such basket can be loaded, कितने ऐसे बास्केट लोड हो सकते हैं अगर van, if the in the van which can carry only 900 KG. तो देखो वान की जो कैपेसिटी है, ये जो आपका वान है, इस वान की जो कैपेसिटी है वो कितना है, वो कैपेसिटी है टोटल 900 केजी कैरी करने का, ठीक है। और आपके पास जो एक पैकेट है उस पैकेट का वजन कितना है, फोर के जी फाइव हंड्रेड ग्राम का। तो अब क्योंकि यहाँ पे ग्राम आया हुआ है और केजी भी है और यहाँ पे सिर्फ केजी है, तो मैं क्या करता हूं, सबसे पहले कन्वर्ट करता हूं। तो फोर के जी फाइव हंड्रेड, मतलब अगर मैं पैकेट बस वेट पूछूं, वेट ऑफ पैकेट देखूं, तो वेट ऑफ पैकेट अगर देखा जाए तो फोर के जी फाइव हंड्रेड ग्राम है, और इसको अगर मैं ग्राम में कन्वर्ट करना चाहूं तो ये 4000 ग्राम प्लस 500 के ग्राम हो जाएगा। तो फाइनली ये हो जाएगा 4500 ग्राम। ये वेट किसका है, weight of packet, weight of packet, ठीक है, fruit basket, weight of basket कह दो, पैकेट नहीं कहो, यहाँ पे बास्केट कह दो। ये ग्राम में हमने निकाल दिया। वान की कैपेसिटी कितनी थी, नाइन थाउ-, नाइन हंड्रेड के जी। तो वान की कैपेसिटी अगर देखा जाए, कैपेसिटी ऑफ वान अगर चेक किया जाए ग्राम में, केजी में कितना है, 900 केजी है, केजी में कितना है, ये 900 केजी है। कितना केजी है, 900 केजी है। तो अगर इसके वेट को ग्राम में लाया जाए तो ये कितना हो जाएगा, 900 मल्टीप्लाई 1000 केजी। मैं इसको मल्टीप्लाई नहीं करूंगा, मैं इसको यहां पे रोक के रखूंगा, ठीक है।
अब हमें क्या करना है, हमें पता करना है कि टोटल बास्केट कितना लग जाएगा। तो नंबर ऑफ बास्केट जो आप लोड कर सकते हो वो क्या होगा, capacity of one, capacity of one मतलब इसको डिवाइड कर देना है, तो ये जो हो जाएगा वो हो जाएगा आपका 900 मल्टीप्लाई 1000 ग्राम, और इस 1000 ग्राम को डिवाइड कर देंगे हम कितना से, 4500 ग्राम से। अब यहां पे भी दो जीरो है और यहां पे भी दो जीरो है। 9 के टेबल में नाइन वन जा नाइन और नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव होता है। 5 के टेबल में फाइव वन जा फाइव और फाइव ट्वेंटी यानी कि 200। तो टोटल कितना आ जाएगा, ये ग्राम से ग्राम कैंसिल हो जाएगा, तो टोटल कितने पैकेट आप लोड कर सकते हैं, आप टोटल 200 पैकेट्स को यहाँ पे लोड कर सकते हैं। ठीक है, तो इसका जवाब क्या आ गया, 200 पैकेट्स, और इसका आंसर क्या आया था, रुपीज 17,400। तो उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो समझ में आया होगा, आपने इस क्वेश्चन को समझ लिया होगा कि इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you, bye bye, take care.